Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. Tally Prime की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Tally Prime में Sells Voucher क्या है और उसमें Transactions कैसे Record करते हैं. इसके पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि Tally में Purchase Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं. हमने आपको Purchase Voucher वाली वीडियो में बताया था कि Purchase Voucher, Sells Voucher, Debit Note Voucher और Credit Note Voucher मुख्यता माल यानि Goods से संबंधित होते हैं. साथ हे इन चारो वाउचर में समान रूप से उपयोग होने वाली कई जानकारियां भी दी थी. आप उन सभी बातों को अच्छे से समझना चाहते हैं तो Purchase Voucher वाली वीडियो अवश्य देख लें. Purchase Voucher वाली वीडियो में हमने एक महतुपुन बात भी बताई थी कि Tally ने इन चारो वाउचर में ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करने के लिए तीन मोड्स दिये हैं. Item Invoice, Accounting Invoice और As Voucher और इन तीनों मोड्स के बारे में भी हमने आपको अच्छे से समझाया था साथ ही ये भी बताया था कि मोड्स कैसे चेंज करते हैं चली आगे बढ़ते हैं और एक बार फिर से Sales Voucher के बारे में बता देते हैं. जब व्यापार में खरीदे गए माल या Manufacturing यानि निर्मान की स्थिती में तयार माल का विक्रे किसी कस्टमर को कैश या क्रैडिक पर किया जाता है तो उस Transiction को Sales Voucher में रिकॉर्ड करते हैं. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि व्यापार का सबसे महत्पून काम है Sales और प्रतीक Sales के साथ हमें उसका बिल भी देना होता है तो आएए देखते हैं कि Sales Invoice कैसे बनाते हैं. अभी हमने Tally में अपनी Company ओपन कर रखी है और हम Gateway of Tally पर हैं. Sales Voucher के लिए V प्रेस करें अब F8 की प्रेस करें देखे ऐसा करते ही Sales Voucher Creation Window आ गई है और ये Item Invoice Mode में हैं और इसकी पहचान ये है कि इसमें यहाँ पर हमें Name of Item लिखा हुआ दिखाई देता है. आईए अब हम Sales का पहला Transaction देख लेते हैं. हमने SK Traders को 1 July 2020 को Sony TV 20 इंच वाले दो नग 25,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से और Sony TV 30 इंच वाले दो नग 35,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बेचे. जिसका कुल अमाउंट 120,000 रुपए हमें नकत प्राप्त हो गया. सबसे पहले F2 की प्रेस करके वाउचर की तारिख बगल लेते हैं. एंटर प्रेस करें. पार्टी अकाउन नेम के आगे पार्टी का नाम सेलेक करना होगा. यहाँ समझने के बात यह है कि यदि हम कोई माल बीचते हैं और उसका पैमेंट केश या फिर बैंक के चेक से हाथ होहाथ यानि माल देते समय ही प्राप्त हो जाता है तो यहाँ पार्टी अकाउंट नेम में हमने जिस भी तरह से पैमेंट प्राप्त किया है यानि यदि cash प्राप्त हुआ है तो cash account और यदि customer ने check दिया है तो वो check जिस bank में जमा करने वाले हैं उस bank का account सेलेक करना होगा ध्यान रखें यदि माल delivery के समय ही check से payment आ जाता है तो इसे भी cash sell ही माना जाता है बस फर्क इतना है कि cash हमारे हाथ में ना आते हुए check के माध्यम से सीधे bank में जमा हो जाएगा और यदि हमने ये माल किसी को उधार यानि credit पर बेचा है तो यहाँ जिस customer को माल उधार बेचा है उसका account सेलेक करना होगा हमने ये माल cash payment लेकर बेचा है इसलिए list of ledger accounts में से हम cash account सेलेक कर रहे हैं एंटर प्रेस करें यहाँ dispatch details की छोटी window आ रही है इसमें माल के dispatch यानि delivery से संबंधी details दी जा सकती है हम कोई detail नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए control और A से इसे accept कर लेते हैं dispatch details के बाद party details की window आती है इसमें आप buyers details यानि जिसे आप माल बेच रहे हैं उसकी जो भी details देना चाहें दे सकते हैं अब यहां sales ledger में sales account सेलेक करें हम name of items में आ गए हैं यहां हमें stock item का नाम सेलेक करना होगा stock item के नाम के लिए उसका पहला अक्षर type करें जैसे हमने sony tv 20 inches के लिए type किया s यह देखे right side में list of stock items आ रही है और उसमें हमारे दौरा type किये गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम highlight हो रहे हैं और उनके नाम के साथ ही वो item अभी कितनी quantity में हमारे पास stock में है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम item का नाम select कर रहे हैं ऐसा करते ही हम quantity field में आ जाएंगे यहां जो stock item select किया है वो जितनी quantity में बेज़ा है वो type करें enterprise करें यहां उस stock item का विक्रे मोले यानि sales rate type करें enterprise करें यह देखें amount field में उस stock item का पूरा मोले आ गया है enterprise करते हुए आगे बढ़ें इसी तरह आपने जो भी stock items sell किये हैं वे सभी एके करके यहां पर select कर लें अबंत में enterprise करते हुए end of list select कर लें enterprise करते हुए आगे बढ़ें narration में आप इस sales से संबंध जो भी details देना चाहें वो type कर दें और फिर enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लें माल के साथ हमें party को bill भी देना होगा bill का print कैसे निकालते हैं यह हम आपको आगे बताएंगे अभी सर्फ समझने के लिए कि bill किस तरह का दिखेगा हम उसका print preview देख लेते हैं उसके लिए page up key press करें देखे हमने जो voucher अभी save किया था वो दिखाई पड़ रहा है अब आप यहां top menu bar में print option देख रहे हैं उसके लिए alter और P की इसको press करें यहां से हमें current select करना है उसके लिए या तो यहां mouse से click करें या R press करें अब यहां print preview के लिए या तो preview पर click करें या i press करें इस बिल को अच्छे से देखने के लिए या तो यहां zoom पर click करें या alter और z press करें अब आप इस बिल को scroll करके अच्छे से देख सकते हैं अब बाहर आने के लिए skip key का उप्योग करें ध्यान रखें sales voucher में party account name हमेशा उपर रहता है और इसमें यदि नकद लेकर माल बेचा है तो cash account यदि check लेकर माल बेचा है तो जिस bank में check जमा करने वाले हैं उस bank का account और यदि उधार यानि credit पर माल बेचा है तो जिस party को उधार माल बेचा है यानि customer का account select करना होता है और इसके बाद sales ledger आता है जिसमें हमेशा sales से संबंधी जो भी ledger होगा वो select करना होता है आईए अब दूसरा transaction देख लेते हैं हमने मोहन ट्रेडर्स को 31 जुलाई 2020 को एक टन वाले गोद्रे जैसी 6 नग 35,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से और Sony TV 20 इंच वाले 2 नग 24,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से उधार बेचे जिसका कुल अमाउंट 2,58,000 हुआ Gateway of Tally पर Voucher के लिए V प्रेस करेंगे Sales Voucher के लिए F8 प्रेस करेंगे Item Invoice में जाएंगे फिर F2 की E प्रेस करके Voucher की तारिख बदल लेते हैं यहाँ Party Account नेम डालेंगे यहाँ Dispatch Details की छोटी विंडो आ रही है इसमें माल के Dispatch यानी Delivery से संबंधी Details दी जा सकती है हम कोई Detail नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए Control और A से इसे Accept कर लेते हैं Dispatch Details के बाद Party Details की विंडो आती है देखिए हमने जिस Party का Leisure से लेक किया था उसकी पूरी Details आ रही है Sales Leisure इसमें Sales Account लेंगे और फिर Name of Item यह हमने लिया गोदरेज AC एक टन देखिए List of Stock items में सभी Stock items के नाम के बाद कितनी Quantity में Stock में हैं यह भी लिखा दिखाई पढ़ रहा है हमारे पास 5 AC ही हैं जबकि हम Bill 6 AC का बनाने जा रहे हैं और हमने उपलब्द Stock का ध्यान नहीं दिया और Stock item से लेक करके आगे बढ़ गए जब आप Quantity लिखकर एंटर प्रेस करेंगे तो एक Negative Stock का मेसेज आएगा फिर भी आप Bill बनाना चाहते हैं तो एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें यदि आप उस item का बिल नहीं बनाना चाहते हैं तो Backspace की से item के नाम पर जाकर उसे डिलीट कर दें और यदि उसके स्थान पर आप कोई दूसरा item लेना चाहते हैं तो लिस्ट में से उसे सिलेक कर लें हम वापस गोद्रे जैसी वंटन सिलेक करके आगे बढ़ रही हैं यहां quantity में by default वही quantity आ रही है जो हमने अभी टाइप की थी हम यही रहने दे रहे हैं अब यहां पर rate डालेंगे यदि बिल में एक से ज्यादा items हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके सिलेक कर लें narration डालें और अंत में इस window को accept कर लें कई वार ऐसा भी होता है जैसे कि हमारे पास 5 एसी पहले से stock में थे और 5 हमने आज और खरीदे हैं जिसके entry अभी हमने computer में नहीं की है यानि जिनका transaction अभी record करना बाकी है और कोई ग्रहक माल लेने आ गया तो computer में stock तो 5 AC का ही दिखेगा जबकि हमारे पास 10 AC stock में हैं यदि आप चाहते हैं कि भविश्य में transaction record करते समय negative stock का message ना आए तो आप F12 की press करें यहां one or negative stock balance को no करके window को accept कर लें हम ऐसा नहीं चाहते हैं इसलिए escape की press करके बाहर आ गए हैं आए इस बिल का भी print preview देख लेते हैं उसके लिए page up की press करें पहले हमने आपको print preview देखने का एक तरीका बताया था यहां पर दूसरा तरीका देख लेते हैं उसके लिए control और R की press करें और फिर यहां से print preview के लिए i key को press करें बिल को अच्छे से देखने के लिए zoom पर क्लिक करें अब बाहर आने के लिए escape की का उप्योग करें चले एक और transaction तेजगती से कुछ नया सीखते हुए record कर लेते हैं 31 जुलाई 2020 को हमने मोहन ट्रेडर्स को सोनी टीवी 20 इंच वाले दो नग 26,000 रुपए प्रतीनक के हिसाब से बेचे जिनका कुल अमाउंट 52,000 रुपए हमें HDFC बैंक के चेक नंबर 121254 डेटिट 31 जुलाई 2020 से माल डिलिवरी के साथ ही प्राप्त हो गया गेटवे ओफ टेली से वाउचर के लिए V प्रेस करेंगे सेल्स वाउचर के लिए F8 की प्रेस करेंगे टेट के लिए F2 की प्रेस करेंगे फिर Party Account Name सेलेक करेंगे जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि माल देते समय ही हमें चेक प्राप्त हो जाता है तो हम उस चेक को अपनी जिस बैंक में जमा करने वाले हैं जैसे कि हम State Bank of India में जमा करने वाले हैं तो यहाँ Party Account Name में State Bank of India को सेलेक करेंगे फिर dispatch details दें और फिर party details डालेंगे आप जिसे माल बेच रहे हैं यदि उसका ledger आपके यहां बना हुआ है तो party details में buyers details देने की ज़रूरत नहीं है List of ledger accounts आ रही होगी उसमें से party का नाम select कर लें हम Mohan Trader select कर रहे हैं ऐसा करते ही उसका पूरा पता जो आपने उसका ledger बनाते समय दिया होगा वो आ जाएगा Enter press करते हुए आगे बढ़ें यदि आप dispatch details तथा party details के अलावा कुछ अन्य details भी देना चाहते हैं तो उसके लिए more details option है इस पर mouse से click करें या control के साथ I key press करें ऐसा करते ही list of more details आ रही है इसमें से आप जिस तरह की details और देना चाहते हैं उसे select करें हम order details को select कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही order details की छोटी window आ गई है अब आप यहां order से संबंधे जो भी details देना चाहें दे सकते हैं हम कोई details नहीं देना चाहते हैं इसलिए escape की से वापस पहले वाली screen पर चल रहे हैं sales ledger में sales account लेंगे यहां से name of item चुने quantity डाले rate डाले यहां वही rate आ जाएगा जिस rate में आपने पहले यह माल बेचा होगा आप चाहें तो इसे change कर सकते हैं यदि bill में एक से ज्यादा items हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके select कर लें अब end of list select कर लें bank application दें यहां पर transaction type में जिस तरह से payment हुआ है space bar press करके list of transaction type में से उसे select करें हम check select कर रहे हैं instrument number में customer ने जो check दिया है उसका number type करें instrument date में customer के check की तारीख type करें bank के आगे customer ने जिस bank का check दिया है उस bank का नाम type करें फिर narration type करें और control और किसे से accept कर लें यदि आप चाहते हैं कि भविश्य में transaction record करते समय party details और dispatch details की window ना आए तो आप F12 की press करें अब यहां से अपनी जरूरत के इसाप से इन options को no करके window को accept कर लें no करने पर इस तरह की window नहीं आएगी और इसके बाद भी यदि आपको काम के बीच उनकी जरूरत लगती है तो आप इन्हें more details की साहता से ला सकते हैं इसके विपरित यदि आप चाहते हैं कि voucher बनाते समय स्वता ही इस तरह की window आए तो आप इन्हें yes करके window को accept कर लें हम कोई changes नहीं कर रहे हैं और accept की press करके पहले वाली screen पर चलते हैं अंत में हमनी जो 5 AC अशुक ट्रेडर से खरीदे थे जिनके entry करना रह गई थी वो अब कर लेते हैं दो अंत में हमें हमें Keeping इनके रहते हैं जो आपि ठास अंत मेंगानी थे चाहते हैं कि अ गलें सवता हैं कि अ बनात मैं हो बनात मैं हैं इस वीडियो में आपने sales voucher के बारे में जाना इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको debit note voucher क्या है और उसमे purchase return की transaction कैसा record करते हैं ये बताएंगे